क्या आपको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो चुका है, स्कैल्प विजिबल हो चुका है, आपकी जो स्कैल्प है उसमें शाइन आने लगी है, आपको लग रहा है कि कहीं सारे ही जाने वाले हैं। अगर आप कोई ऐसे जन है जिसको अपने hair regrowth को लेकर काफ़ी ज़्यादा you know dicey है कि होगी या नहीं होगी, आज की वीडियो आपको बहुत सारा कॉन्फिडेंस दे सकती है, एक नया एक्सपोजर दे सकती है कि आप अपने hair regrowth के लिए क्या कर सकते हैं और उन you know बंद होते हुए फॉलिकल्स में वापस जान दे सकते हैं। जी हाँ, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा तो कॉन्फिडेंस तो आपको मिलेगा ही, बल्कि सारी डायमेंशंस पता चलेंगी जिसकी वजह से ये रेमेडी आपके लिए और भी ज़्यादा कारगर हो जाएगी। तो आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत है मेरे पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर। आप सभी को बता देना चाहती हूँ कि मैं स्वस्थ हूँ, खुश हूँ, अपना ख्याल रख रही हूँ और बहुत पॉजिटिव हूँ। आप सभी के इतने सारे प्यारे प्यारे मैसेजेस के लिए thank you so very much. I am absolutely fine और उम्मीद करती हूँ कि मेरा परिवार भी स्वस्थ है और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहा है। जैसा कि आप लोग टाइटल और थंबनेल में पढ़ चुके हैं, आज हम बात करने वाले हैं derma roller के बारे में कि कैसे इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, कौन-कौन इसका इस्तेमाल कर सकता है, कब कब इस्तेमाल करना है, कितनी अवधि के लिए करना है एंड एवरी पॉसिबल डायमेंशन इसके अराउंड। बहुत सारे मिथ हैं, बहुत सारी you know आधी अधूरी सी नॉलेज है, तो मैंने सोचा कि वंस एंड फॉर ऑल आप सभी को बता दिया जाए कि derma roller का इस्तेमाल आप अपने बालों के लिए कैसे कर सकते हैं। आपके वो जो फॉलिकल्स जिनमें you know हम लोग पीआरपी क्यों कराते हैं आप बताइए? जी हाँ, वही वाली ट्रीटमेंट जिसमें इंजेक्शन लगाया जाता है, आप ही का ब्लड लिया जाता है, उसमें से रिच प्लाज्मा आपके स्कैल्प को दिया जाता है। यानी कि आप समझे, बालों के जो फॉलिकल्स हैं वो बंद ही इसलिए होते हैं क्योंकि उसको you know blood का सर्कुलेशन नहीं मिलता है। तो बस यही जो सर्कुलेशन ना मिलने वाला जो रीज़न है, इसको हम फिक्स करते हैं derma roller से। जब आप डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाके सैलॉन्स में, पार्लर्स में ये ट्रीटमेंट कराते हैं तो उसको माइक्रो नीडलिंग कहा जाता है, और जब हम इसे घर पर करते हैं तो इसे डर्मा रोलिंग कहा जाता है। बहुत आसान है। ये एक इंस्ट्रूमेंट द्वारा किया जाता है जो कि इस प्रकार से दिखता है। ये एक सिंपल सा इंस्ट्रूमेंट है, इसके आगे एक रोलर होता है जिसमें बहुत सारी छोटी-छोटी नीडल्स होती हैं। जी हाँ, ये नीडल्स, नीडल का एक ही काम होता है, पोक करना। लेकिन घबराइए मत, आपको चोट नहीं लगती है। ये सिर्फ आपकी स्किन को प्रिक करता है ताकि आपके शरीर को ये लगे कि वहां चोट लगी है। जब भी चोट लगती है तो क्या होता है, जब पिंच करते हैं तो क्या होता है, वहां पर ब्लड का सर्कुलेशन आ जाता है और पूरा लाल हो जाता है, होता है ना? मार के देखिए खुद को चूटिया भी पता चलेगा क्या होता है। तो यही चीज ये नीडल करती है। हम इसको आपके स्कैल्प पर रोल करते हैं जिससे बॉडी को ये सिग्नल मिलता है कि अरे चोट लगी है, और ब्लड का पूरा सर्कुलेशन वहाँ पर आता है। आप समझे? आपको पीआरपी नहीं कराना पड़ेगा और ये आप घर पर बहुत आसानी से कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारी डायमेंशन, जैसा कि मैंने कहा, आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, कौन-कौन इसको ट्राई कर सकता है? देखिए, बच्चों को इससे बिल्कुल दूर रखिए। बच्चों का इससे कोई लेना देना नहीं है, वो नहीं ट्राई कर सकते, एब्सोल्युटली नॉट। अगर आप कोई ऐसे जन हैं जो ऑयलिंग कर चुके हैं, different types of oil try कर चुके हैं, सीरम ट्राई कर चुके हैं, लेकिन हेयर फॉल नहीं रुक रहा है, आप अच्छी डाइट भी ले रहे हैं, इंटरनल यू नो एवरी चीज़ का आप ख्याल रख रहे हैं, तो आपको इसको ट्राई करना चाहिए। यानी कि ये लास्ट रिजॉर्ट है। सबसे पहले नहीं आप derma roller कर सकते हैं, आपको पहले ऑयलिंग एंड अच्छी डाइट, एक्सरसाइज, इन सब का ख्याल रखना है। लेकिन इसके बावजूद अगर हेयर फॉल नहीं रुक रहा है तो आप इस विकल्प को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। समझ में आ गया? नंबर टू, कौन सा वाला derma roller? देखिए, कुछ विकल्प जो मैंने ट्राई किए हैं, जिनके लिए मैं कंफर्टेबल हूँ, उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, आप अपने लिए डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। लेकिन एक यू नो मोटा मोटा नॉलेज मैं आपको देती हूँ कि derma roller की जो नीडल होती है वो 0.25 mm से शुरू होती है, उसके बाद ये 0.5 mm, 1 mm, two, one point two five M M, M M, one point five M M and two M M तक भी जाती है। नाउ 1 mm तक आप घर पर ट्राई कीजिए, इससे ज़्यादा I would never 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 suggest. 2 mm तक का जो होता है ना, 1 से लेके 2 तक का, ये डर्मेटोलॉजिस्ट ट्राई करते हैं, क्योंकि इससे बहुत अंदर तक पंचर होता है और इसके लिए एक नम क्रीम लगा, नमिंग क्रीम लगानी पड़ती है, जिससे आपका जो, अ, एरिया है जहाँ भी किया जा रहा है वो सुन्न हो जाता है, ठीक है, और तब ये प्रोसीजर किया जाता है। इसलिए खुद डॉक्टर मत बनिएगा कि नहीं अब तो हम कंफर्टेबल हो गए, अब हम यू नो ज़्यादा का यूज, नो। घर पर ले मंगा रहे हैं तो सिर्फ लास्ट रिजॉर्ट है 1 mm। कहाँ से शुरू करें? आप 0.25 mm की नीडल मंगा लीजिए, इसके साथ कंफर्टेबल हो जाइए, फिर आप 0.5 मंगाइए। अगर थोड़ी सी डेयरिंग है, आपको लगता है कि नहीं आपका, आप you know you can take care of it, तो आप 0.5 से भी शुरू कर सकते हैं। तो आप बात करते हैं कि कैसे ट्राई करना है। सबसे पहली चीज़, ये जो derma roller है, इसकी नीडल को आप कभी भी हाथ से टच नहीं करेंगे, भले ही आप प्रोसीजर कर रहे हैं या कर चुके हैं या करने वाले हैं, what ever it is, needle को आप हाथ से टच नहीं करेंगे। ये बिल्कुल साफ रहनी चाहिए। अगर आप फेस के लिए भी derma roller का इस्तेमाल करते हैं तो फेस का derma roller अलग होगा और स्कैल्प का derma roller अलग होगा, दोनों एक नहीं होंगे। Please make sure.
तो अगर आपको समझ में आ चुका है कि you know it has to be kept very hygienically, इसके बाद अगर तो आप मेल हैं और बाल उतारने में कंफर्टेबल हैं, इफ एट ऑल, मैं कंडीशन बता रही हूँ सिर्फ, तो बाल उतार लीजिए, यू नो बहुत छोटा जीरो कट कर लीजिए, दैट इज सफिशिएंट। एंड इसके बाद वो जो छोटे छोटे से आर्मी कट होते हैं, मेरा मतलब वो था जीरो से, तो आप वो कर सकते हैं, that's more effective. You know needle अच्छे से आपके पूरे स्कैल्प को टच कर पाएगी। लेकिन अगर आप कंफर्टेबल नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अपने बाल रख भी सकते हैं और उसके साथ ही इसका ट्राई कर सकते हैं। अगर आप कोई लेडी है, यू नो, और आप ट्राई करना चाहती हैं, आपके तो बहुत लंबे बाल हैं, तो भी मैं आपको बताती हूँ दोनों तरीके से आप कैसे करेंगी, ठीक है। बाल उतार लेंगे तो बेहतर है, दैट्स ऑल आई मेंट। नहीं भी उतारेंगे तो भी आप ये प्रोसीजर कर सकते हैं। नाउ मैं अपने बालों में आपको इसको करके दिखा रही हूँ। मैंने हल्की सी ऑयलिंग कर रखी है, लेकिन प्लीज़ मेक श्योर कि आप लोगों के बालों में कोई ऑयलिंग नहीं होनी चाहिए, आपके नॉर्मल नेचुरल बाल होने चाहिए। हाँ, नेचुरल ऑयल आया हुआ है, दैट्स ओके, उतना चलेगा। इसके बाद फॉर स्टेप नंबर वन आप अपने बालों को अच्छे से सुलझा लेंगे। उलझे हुए बालों में नीडल की कोम डालना, आप खुद सोचिए कितना खतरनाक हो सकता है, है कि नहीं। तो अच्छे से अपने बालों को सुलझा लीजिए और याद रखिए कि ये जो आप करेंगे ना, ये रोलर का इस्तेमाल, ये जो रोल होगा ये आपके बालों की डायरेक्शन में ही होगा। देखिए, अगर आपने बाल उतारे हैं तब तो कोई टेंशन ही नहीं है, आराम से जिस जगह पर पैच है या ज़्यादा बाल गिर रहे हैं या हेयर लाइन इफेक्ट हो रखी है, तो आपको सिंपली, मैं बालों के साथ बता रही हूँ, जिनके बाल नहीं है वो भी ऐसा ही करेंगे, ठीक है। बस बालों का डायरेक्शन का ध्यान नहीं रखना है। बालों को अच्छे से सुलझाने के बाद आप अपने बालों को पीछे लेंगे, मैं दिखा रही हूँ कैसे करना है। और इस derma roller को आप बिल्कुल सिर्फ यू नो यहाँ स्कैल्प पर ही टच कर देंगे और पीछे रोल करते हुए जाएंगे। It has to touch your scalp. Now अगर आप पॉइंट टू फाइव की नीडल यूज कर रहे हैं, प्लीज मेक श्योर आप कोई प्रेशर नहीं अप्लाई करेंगे, बिल्कुल भी नहीं। फर्स्ट अटेम्प्ट में तो कतई नहीं, बाद में वंस you are कंफर्टेबल अब आपको समझ में आ जाएगा कि थोड़ा सा प्रेशर अप्लाई किया जा सकता है, उतना आप करें जितना मतलब सहनीय है उतना, ठीक है। ये नहीं कि दर्द सहने की नहीं बाल उग जाएंगे, बिल्कुल नहीं, दर्द होना ही नहीं चाहिए, जस्ट एक प्रिक फील होगा, दैट्स ऑल, और कुछ नहीं। पॉइंट फाइव है तो भी, मतलब इनिशियली जब आप कोई भी नीडल ट्राई कर रहे हैं तो प्रेशर नहीं अप्लाई होगा, सिंपली बस आप रोल करते जाएंगे, राइट। इसके बाद आप बिल्कुल जो बालों की डायरेक्शन है उसी डायरेक्शन में इसको रोल करते जाएंगे, अप्रॉक्सीमेटली फाइव टू सेवन टाइम्स एक जगह पे, और आगे बैक एंड फोर्थ नहीं करना। यहां प्लेस किया है तो बैक, वहां से उठाया, वापस वहीं प्लेस किया, देन अगेन, समझ में आया? आप एक जगह पे रखेंगे, बैकवर्ड ले जाएंगे, वहां से उठाएंगे, फिर यहां लाएंगे एंड देन करेंगे।
So it has to be in the same direction five to seven times each time. एक ही जगह पे पांच से सात बार आप ट्राई करेंगे। समझ में आ गया? वंस यू आर डन, आप पार्टीशन करेंगे अपने बालों का ना, बालों की डायरेक्शन चेंज हो गई है, अब आप बालों की डायरेक्शन में ही इसको आगे से सेम पीछे तक लाएंगे, उठाएंगे, फिर आगे एंड सो ऑन। तो आप अपने बालों को मतलब हेयर लाइन को फिक्स कर रहे हैं ताकि वहां पर जिनकी हेयर लाइन पीछे जा रही है वहां के जो फॉलिकल्स हैं वो इंस्टिगेट हो जाए, वहां पर ब्लड का सर्कुलेशन आए और वो जो फॉलिकल्स सो रहे थे वो वापस से जागृत हो जाए। समझ में आया? अब मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल हेयर लाइन नहीं, हमारा टॉप में यहाँ पे परेशानी है, यहाँ से ज्यादा बाल चले गए हैं। अगेन आप अपने बालों को बिल्कुल पीछे की तरफ ले जाइए सारे के सारे, हल्का सा ढीला छोड़िए इस तरह से, और उसके बाद अगेन derma roller से same direction five to seven times, फिर उठाएंगे, change the position one two three four five and so on. It's that simple. लेकिन याद रखिए ultimately at the end of the day ये एक अस्त्र है भैया, ये लग सकता है आपको, तो प्लीज मेक श्योर कि बहुत केयरफुली आप इसको डील कर रहे हैं। हल्का सा भी प्रिक हो गया तो वो यू नो ऑब्वियसली आपको चोट लगा सकता है, तो you have to be very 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 careful. Now जब आपने अच्छे से जहां भी करना था आपने कर दिया, ऑल्सो आप डायरेक्शन चेंज करते रह सकते हैं, लाइक अगर आपने ऐसे ऐसे किया है फिर आप ऐसे ऐसे भी कर दिया आपने, then you can do diagonally as well, that's also possible. Once you are done with the entire procedure, आपका ये जो derma roller है इसको आप तभी भी हाथ नहीं लगाएंगे, मैंने आपको बताया था। आप रनिंग वाटर में टैप के नीचे इसको अच्छे से वॉश करेंगे। जी हाँ, बहुत ज़रूरी है इसको वॉश करके स्टेरिलाइज करके रखना, ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप इसको खोलेंगे तो कंप्लीटली ड्राई होगा और आप बहुत आसानी से इसको यूज़ कर पाएंगे। अच्छे से रनिंग वाटर में आप इसको यू नो वो बहने दीजिए जो भी कंटेंट उस पर लगा होगा या वट एवर इट इज़. और इसके बाद कोई भी एंटीसेप्टिक सोल्यूशन, डेटॉल हो गया, सेवलॉन हो गया, जो भी आपके पास है, उससे आप इसको हल्का सा you know few drops इसके ऊपर डाल के अगेन रनिंग वाटर में डाल के and then let it be. अगर आपके यहाँ हार्ड वाटर आता है तो भूल के भी रनिंग वाटर लास्ट में मत छोड़िएगा, सेवलॉन वगैरह ही कुछ करके and then just keep it over a tissue paper, that's all. और खुद नेचुरली इसको ड्राई होने दीजिए। जब ये ड्राई हो जाए उसके बाद आप वापस इसको अपने केस में रख दीजिए। That's when the procedure ends. जी हाँ, एक बार इस्तेमाल करके ख़राब नहीं करना, सालों साल चलता है। अगर आप आ, वो जो स्टेरिलाइज्ड स्टील वाला यूज़ करते हैं ना, मेरा वही वाला है, तो मेरे पास ये अप्रॉक्सीमेटली तीन चार साल से है, कोई परेशानी इसमें नहीं हुई है। तो आप भी अच्छी क्वालिटी का अपने लिए ऑर्डर कीजिए ताकि ये सालों साल आपको हेल्प कर सके। Now the remedy is properly done. अब क्या करना है, अब आपको अपने लिए थोड़ा सा ऑयल प्रिपेयर करना है जो कि बहुत ही नरिशिंग होने वाला है और अंदर तक जाने की क्षमता रखने वाला है। और अंदर जाके क्या करेगा, न्यू hair growth इंस्टिगेट करेगा। इसके लिए आपको एक खाली डब्बी लेनी है, बहुत छोटी सी, ज़्यादा नहीं चाहिए। और इसमें आपको लेना है एक चम्मच olive oil, ठीक है।
इसमें आपको लेना है दूसरा ingredient which is one tablespoon again, जितना आपने ऑलिव ऑयल लिया था उतना ही आप लेंगे रोजमेरी एसेंशियल ऑयल, ठीक है। देखिए ऑलिव ऑयल क्या करता है, अंदर तक पेनिट्रेट करता है, और रोजमेरी क्या करता है, न्यू hair growth को इंस्टिगेट करता है। तो जब आपने ये पूरा का पूरा प्रोसीजर कर लिया है, आप ड्रॉपर की मदद से, कोई मालिश वालिश नहीं करनी है, कुछ नहीं करना है, जस्ट आप अपनी हेयर लाइन में इसको डिपॉजिट करते जाएंगे, दैट्स इट। अगर यहाँ किया है प्रोसीजर तो यहाँ लगा लीजिए, और इसके बाद आप अपने बालों को अच्छे से बांध के कवर कर लीजिए। जब आप ये कर लेंगे, इसके बाद कुछ देर बाद आप इस कवर को हटा दीजिए, आराम से इत्मीनान से सो जाइए। नेक्स्ट डे मॉर्निंग चाहे तो बाल धो लीजिए, नहीं भी धोएंगे तो चलेगा, एब्सोल्युटली फाइन। बट अगर आप धोते हैं तो आपको अपने जो बाल हैं, जो स्कैल्प है, वो बिल्कुल नॉर्मल लगेंगे। कोई आपने प्रोसीजर किया है, कुछ लाल वाल कुछ नहीं होगा, आपके बाल बिल्कुल नॉर्मल रहेंगे, स्कैल्प बिल्कुल हेल्दी रहेगा, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। वैसे तो I tried my level best कि आपको कोई भी क्वेरी ना रहे डर्मा रोलिंग से रिलेटेड, बट स्टिल अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे लिखिए, अवश्य लिखिए। मैं एक पिन कमेंट के जरिए जो भी मेजॉरिटी ऑफ डाउट्स होंगे उनको आंसर कर दूंगी। मैं आप सभी से कहना चाहती हूँ कि आप इस जो डर्मा रोलिंग की प्रक्रिया है इसको इनिशियली, इनिशियली आप हफ्ते में तीन दिन ट्राई कीजिए, not more than that. And उसके बाद अगर आपको लगता है कि ये आपको सूट कर रहा है, you are comfortable, the follicles are reverting, तो आप इसको every single day for a week ले आइए और उसके बाद दोबारा से alternate डेज, ठीक है। आपको जिंदगी भर नहीं करना है, एक बार फॉलिकल में वापस से जान आ गई, वो फिर से यू नो ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, तो हम इसको सबसाइड कर देंगे और वंस इन अ मंथ और काइंड ऑफ यूज करेंगे। But initially thrice a week, जब आप कंफर्टेबल हो जाए, every single day for one week and then again shift to alternate days. मैं अपनी पूरी फैमिली से हाथ जोड़कर अनुरोध करना चाहती हूँ कि एक से दो एप्लीकेशन में अगर आप कंफर्टेबल नहीं होते हैं, आपको लगता है कि नहीं शायद मुझसे नहीं हो पाएगा, तो please go and see your dermatologist. आप अपना खुद का derma roller लेकर जाइए, उनसे पूछिए कि कैसे आप अपने लिए ट्राई कर सकते हैं, and I am pretty sure कि आपको समझ में आ जाएगा ना एक बारी, तो फिर आपको किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप बहुत आसानी से इसको अपने लिए ट्राई कर पाएंगे। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो do give it a thumbs up. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। I love you all, take really good care of yourself.